Hello everyone, welcome back to Deekshant Kitchen. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ अष्टमी नवमी पर बनने वाला प्रसाद, जिसमें हम बनाएंगे काले चने, पूरी और बढ़िया सा मज़ेदार सा दानेदार सूजी का हलवा। तो चलिए आज की मज़ेदार सी नवरात्रि स्पेशल अष्टमी नवमी की प्रसाद की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो काले चने बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप के करीब काले चने लिए थे, पानी में भिगो के रात भर के लिए रख दिया था। अब आप देख सकते हो काले चने अच्छी तरीके से फूल गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, काले चनों को डायरेक्ट प्रेशर कुकर में बनाएंगे। इससे क्या होगा, समय भी बचेगा और काफ़ी बढ़िया हमारे काले चने बन भी जाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम काले चनों का बढ़िया सा पेस्ट बना के मसालों का तैयार कर लेंगे। तो अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी ले ली है, जिसमें मैंने सबसे पहले एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर डाल दिया है। इसी के साथ साथ अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच के करीब इसमें जाएगा आमचूर का पाउडर, ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। इसी के साथ साथ अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब गरम मसाले का पाउडर डाल देंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे इस तरीके से, और बस मसालों का बढ़िया सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मसालों का पेस्ट बनाने से क्या होता है ना, एक तो सब्ज़ी का कलर काफ़ी बढ़िया आता है, मसाले अच्छी तरीके से भूनते हैं, पकते हैं और मसालों का जो जलने का खतरा होता है ना वो भी काफ़ी कम हो जाता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप कोई भी सब्ज़ी बनाए ना, उसमें ऐसे पेस्ट बना के डालें मसालों का। लेकिन जब भी आप सूखे काले चने बनाएं उसमें तो डालिए ही डालिए, क्योंकि वो काले चने अच्छी तरीके से लटपटे और चटपटे बनेंगे। तो चलिए ये पेस्ट बन के तैयार है, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। तो अब मैंने यहाँ पर एक कुकर ले लिया है, जिसमें मैंने दो से तीन टेबलस्पून के करीब इसमें ऑयल डाल दिया है। तो सबसे पहले हम ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा, अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे और जीरे को भी अच्छी तरीके से पकने देंगे। जैसे ही जीरा हल्का सा पक जाएगा, अब हम इसमें एक तेज़पत्ता डाल देंगे और तेज़पत्ते को भी अच्छी तरीके से जीरे के साथ पकने देंगे। जैसे ही जीरा और तेज़पत्ता पक जाएगा, अब हम इसमें एक पिंच के करीब हींग डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, काले चने में हींग ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा हींग का। और बस जैसे ही हींग पक जाएगी, अब हमने जो मसालों का बढ़िया सा पेस्ट बना के तैयार किया था ना, इसी समय पर हम इसमें वो डाल देंगे। और जो कटोरी में थोड़ा बहुत भी मसाला लगा था ना फ्रेंड्स, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसमें वो भी डाल दिया है, मसाला क्यों वेस्ट करना। और बस अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए मैंने मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, कसूरी मेथी ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा कसूरी मेथी से। और कसूरी मेथी को भी अच्छी तरीके से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी ना मुझे मसाला थोड़ा सा थिक लग रहा था, तो मैंने इसमें लगभग दो चम्मच के करीब पानी डाल दिया है और बस पानी को भी अच्छी तरीके से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब हम मसाले को तब तक पकाएंगे जब तक कि मसाले के ऊपर तेल ना तैरने लगे और हमारा मसाला अच्छी तरीके से पक ना जाए। तो अब इसको पकने देंगे। तो चलिए यहाँ पर लगभग दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो मसाले के ऊपर तेल भी तैरने लगा है और हमारा मसाला अच्छी तरीके से पक भी गया है। तो अब हमने जो काले चने लिए थे ना, इसी समय पर हम इसमें वो डाल देंगे। तो बस अब ये काले चने इस मसाले में डाल देंगे।
और अच्छी तरीके से काले चने को मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छी तरीके से मसाला काले चने के साथ मिक्स हो जाए। तो इसको चलाते रहेंगे इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे ना, सबसे पहले हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे क्योंकि हमने शुरुआत में नमक बिल्कुल नहीं डाला था। और बस नमक को भी अच्छी तरीके से काले चने के साथ मिक्स कर लेंगे। तो चलिए मैंने नमक को अच्छी तरीके से काले चने के साथ मिक्स कर लिया और आप देख सकते हो अभी से ही काले चने कितने बढ़िया लग रहे हैं और कितने चटपटे से लग रहे हैं। तो बस इसी समय पर हम इसमें पानी डाल देंगे। तो मैं इसमें लगभग ढाई कप के करीब पानी डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स क्या है, मैं पानी इसमें ढाई कप के करीब इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि हमने चनों को उबाला नहीं है, डायरेक्ट प्रेशर कुकर में बना रहे हैं। तो चने को उबलने में भी टाइम भी लगेगा, इसलिए हम इसमें ढाई कप के करीब पानी डाल देंगे। और बस अब प्रेशर कुकर के लिड को कवर कर देंगे और इसमें पाँच से छः सीटी आने तक का वेट करेंगे। तो पाँच से छः सीटियों में हमारे काले चने अच्छी तरीके से बॉयल हो जाएंगे। तो चलिए जब तक चने उबल रहे हैं बढ़िया सा सूजी का हलवा बना लेते हैं। तो मज़ेदार सा सूजी का हलवा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब मोटी वाली सूजी का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि जब भी आप हलवा बनाए ना, अगर उसको आपको दानेदार रखना है तो आप मोटी वाली सूजी का यूज़ करें, बारीक वाली सूजी का यूज़ मत करिएगा। और बस अब हम क्या करेंगे ना, इस सूजी को इस कढ़ाई में डाल देंगे और अब हम इसको चला लेंगे अच्छी तरीके से। और अब हम सूजी को तब तक पकाएंगे जब तक कि सूजी का कलर ना हल्का सा चेंज ना हो जाए, मतलब कि हल्का सा ना ब्राउन ना हो जाए। तो बस इसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। और यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को ना लो रख रखा है, इसको अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे। तो चलिए यहाँ पर सूजी का कलर आप देख सकते हो हल्का सा ब्राउन हो चुका है। मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ, ये देखिए, देख सकते हो आप। तो इसी समय पर हम इसमें घी डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस कप से मैंने आधा कप सूजी ली थी उसी कप से मैं इसमें आधा कप के करीब देसी घी डाल देता हूँ। और बस घी को भी अच्छी तरीके से सूजी के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब हम ना सूजी को घी के साथ भी पकाएंगे हल्का सा, ताकि सूजी का कलर ना हल्का सा और ब्राउन हो जाए। तो इसको चलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। तो आप देख सकते हो सूजी हल्की सी और ब्राउन हो चुकी है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखा देता हूँ, देख सकते हो आप। तो बस इसी समय पर हम इसमें पानी डाल देंगे। तो देखिए जिस कप से मैंने आधा कप के करीब सूजी ली, आधा कप के करीब घी लिया था ना, उसी कप से मैं इसमें लगभग दो कप के करीब पानी डाल देता हूँ। और बस इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये सारा पानी सूख जाएगा और सूजी ना सारा पानी अब्जॉर्ब कर लेगी। तो इसको लगातार चलाते रहेंगे। तो चलिए यहाँ पर सूजी ने अधिकतर पानी अब्जॉर्ब कर लिया, आप देख सकते हो। और यहाँ पर सूजी का हलवा ना हल्का सा थिक भी हो गया है, ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है, कितना बढ़िया लग रहा है। तो बस इसी समय पर हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो देखिए जिस कप से मैंने सूजी, जिस कप से मैंने घी लिया था ना, उसी कप से मैं इसमें लगभग आधा कप के करीब चीनी डाल देता हूँ। और बस चीनी को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हलवे के साथ। और आप देख सकते हो अभी हम चीनी को भी ना सूजी के हलवे के साथ और पकाएंगे ताकि बढ़िया सा कलर आ जाएगा। तो इसको लगातार चलाते रहेंगे। और आप देख सकते हो यहाँ पर मुझे लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा सूजी का मज़ेदार सा दानेदार हलवा बन चुका है। मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ, ये देखिए पहली बात तो कितना बढ़िया इसमें रंगत आई है, कितनी बढ़िया इसमें शाइन आई है। तो बस इसको चला लेंगे।
तो चलिए अब मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें इसी समय पर हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो देखिए ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर काजू, बादाम और किशमिश का यूज़ किया है। आप चाहे तो पिस्ता का भी यूज़ कर सकते हो। और बस ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरीके से सूजी के हलवे के साथ मिक्स कर लेंगे। तो चलिए मैंने ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरीके से सूजी के हलवे के साथ मिक्स कर लिया और आप देख सकते हो बढ़िया से ड्राई फ्रूट्स सूजी के हलवे के साथ मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, सूजी के हलवे को और भी टेस्टी बनाने के लिए हम ऊपर से थोड़ा सा देसी घी डाल देंगे और अच्छी तरीके से देसी घी को सूजी के हलवे के साथ मिक्स कर लेंगे। तो ऊपर से घी डालने से क्या होगा ना, एक तो सूजी के हलवे में बढ़िया सी रंगत आएगी, एक चमक आएगी और बढ़िया सा हमारे सूजी के हलवे का ना टेस्ट भी अनहेंस हो जाएगा। और बस इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा दानेदार सूजी का नवरात्रि स्पेशल हलवा बन के तैयार है और वहाँ पर हमारे काले चने भी अच्छी तरीके से बॉईल हो चुके हैं, तो उसको चेक कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर प्रेशर कुकर में छः सीटी आ चुकी है, तो इसको खोल के चेक करेंगे। और यहाँ पर हमारे मज़ेदार से चटपटे से काले चने बन करके तैयार है और आप देख सकते हो इसका कलर कितना बढ़िया आ गया और इसमें कितनी बढ़िया सी चमक आ चुकी है। ये देख सकते हो आप कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, सबसे पहले हम क्या करेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको चने मैश करके दिखा देता हूँ। ये देखिए चने अच्छी तरीके से पाँच से छः सीटियों में बॉईल हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस को ऑन कर देंगे, क्योंकि ये जो चनों में आपको थोड़ा बहुत भी पानी दिख रहा है ना, हम इसको सुखा लेंगे सबसे पहले, क्योंकि हमें तरी वाले चने नहीं चाहिए, एकदम सूखे काले चने चाहिए। तो बस अब हम क्या करेंगे ना, इसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे जब तक कि इसका पानी अच्छी तरीके से सूख ना जाए। तो बस इसको लगातार चला लेंगे और मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को हाई रखा है। तो चलिए यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो काले चने का अच्छी तरीके से सारा पानी सूख चुका है और कितने बढ़िया चटपटे से लटपटे से हमारे काले चने बन करके तैयार हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसमें लास्ट में कुछ चीज़ें डाल देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। इसी के साथ साथ अब हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे और बस हरी मिर्च और धनिया को अच्छी तरीके से काले चने के साथ मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमारे चटपटे से नवरात्रि स्पेशल काले चने बन करके तैयार है। आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है। और अब हम प्रेशर कुकर के लिड को कवर कर देंगे ताकि जो हरी मिर्च और धनिए का स्वाद है ना वो काले चने में आ जाए। तो तब चलिए काले चने तो बन चुके हैं। अब हम बढ़िया सी फूली फूली पूरियाँ बना लेते हैं। तो पूरी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी के करीब गेहूँ का आटा ले लिया है और अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब नमक डाल देंगे और नमक को हम अच्छी तरीके से गेहूँ के आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका एक परफेक्ट आटा गूंद करके तैयार कर लेंगे। तो बस इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका आटा गूंथ लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हमारा आटा गूंद करके तैयार है और आप देख सकते हो कितना बढ़िया आटा गूंद चुका है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसको पाँच मिनट के लिए हम सेट होने के लिए रख देंगे। उससे क्या होगा, आटा हमारा काफ़ी नरम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको सजेस्ट करूँगा फ्रेंड्स कि जब भी आप पूरियों के लिए आटा गूंदे, थोड़ा सा सख्त आटा गूंदे, उससे क्या होगा ना, पूरी एकदम फूली फूली और काफ़ी बढ़िया बनेगी, सॉफ्ट सी। तो चलिए यहाँ पर आटा अच्छी तरीके से गूँथ चुका है, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है।
तो बस अब हम क्या करेंगे ना, इसको हम चकले पे ले लेंगे और सबसे पहले इसको थोड़ा सा हम और गूँथ लेंगे इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे, हमारी पूरी अच्छी तरीके से फूले नरम बने उसके लिए हम इसमें दो चम्मच के करीब ऑयल डाल देंगे और ऑयल को अच्छी तरीके से आटे के साथ गूंद लेंगे इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे ना, इस बड़ी सी लोई को हम बीच में से कट कर देंगे इस तरीके से। और अब जो एक भाग है ना, उससे हम छो मीडियम साइज़ के पेड़े बना लेंगे, मतलब कि मीडियम साइज़ की लोई काट लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, मैं आपको एकदम हलवाई वाला वो सीक्रेट तरीका बता रहा हूँ कि वो किस तरीके से पूरी को ना एकदम इक्वल शेप में रखते हैं। मतलब कि आपने देखा होगा उनकी पूरी ना एकदम इक्वल साइज़ की होती है, ना तो कोई ज़्यादा बड़ी होती है ना ज़्यादा कोई छोटी। तो इसी तरीके से हम सारी लोई बना के बढ़िया से तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हमारी सारी लोई बन करके तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसकी पूरी बना लेंगे। तो देखिए पूरी को ना आप थोड़ा सा मोटा मत रखिएगा, पतला रखिएगा। बस शेप मैं पहले बता दूं फ्रेंड्स, शेप मायने नहीं रखती पूरी की, मेन होता है पूरी अच्छी तरीके से फूले, काफ़ी सॉफ्ट बने। तो इसको अच्छी तरीके से बेलेंगे इस तरीके से। तो चलिए यहाँ पर हमारी एक पूरी बन चुकी है, आप देख सकते हो कितनी बढ़िया लग रही है। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे इस तरीके से। और बस इसी तरीके से हम सारी बढ़िया सी पूरी बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हमारी सारी पूरी अब बिल चुकी है। तो अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के स्टेप पर। तो यहाँ पर मैंने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया और अब हम इसमें एक पूरी डाल देंगे और बस पूरी को अच्छी तरीके से फुला लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, और हमारी पहली पूरी आप देख सकते हो कितनी बढ़िया फूल गई है और इसका कितना बढ़िया कलर आ चुका है, देख सकते हो फ्रेंड्स आप। ये देखिए, तो यहाँ पर हमारी बढ़िया सी फूली फूली नरम सी पहली पूरी बन करके तैयार है। तो बस इसी तरीके से हम सारी बढ़िया सी पूरी बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हमारी लास्ट पूरी भी अच्छी तरीके से बन चुकी है और आप देख सकते हो कलर कितना परफेक्ट आया है। तो अब चलते हैं इसको सर्व करने के स्टेप पर। और ये लीजिए यहाँ पर हमारे navratri स्पेशल अष्टमी नवमी के काले चने हलवा और पूरी बन करके तैयार है। और आप देख सकते हो काले चने कितने मसालेदार और कितने चटपटे से लटपटे से लग रहे हैं। और यहाँ पर जो हमारा सूजी का हलवा है ना, वो कितना दानेदार बना है। और पूरियों की तो आप बात ही मत करिए, देखिए कितनी बढ़िया, कितनी नरम, कितनी फूली फूली बनी है। पूरियों को बनाए हुए मुझे काफ़ी देर हो चुकी है, लेकिन अभी भी ना पूरी काफ़ी फूली फूली लगी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये अष्टमी नवमी के प्रसाद की रेसिपी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने चैनल Deekshant Kitchen को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो जल्दी मिलूंगा आपसे एक और नई और एकदम मज़ेदार रेसिपी लेकर। Thanks for watching Deekshant Kitchen.